नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam classes. देखिए आपके RRB NTPC group D 2019 के एग्जाम को देखते हुए लगातार आपको लास्ट ईयर के पेपर करा रहे हैं। आज आपको साइंस और सोशल के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न कराए जा रहे हैं, जो कि आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो से लिए गए हैं। ये हमारा छठवां वीडियो है। इसके पहले आपको पांच वीडियो कराए जा चुके हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, ऊपर आई बटन मिल जाएगी। आप हमारे चैनल की प्ले लिस्ट में जाकर के वहां पर से चेक कर सकते हैं। एक एक प्रश्न को तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि साइंस एक बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट होता है किसी भी रेलवे एग्जाम के लिए। देखिए बहुत से मित्र हमारे चैनल के माध्यम से नए आते हैं, जिन्हें वीडियो की इन्फॉर्मेशन और अपडेट नहीं मिल पाती, क्या कीजिए, यहाँ पर आपको लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, इसको दबाकर लाल से काला कर दीजिएगा। बगल में लगी नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा, ताकि पल पल के अपडेट आपको मिलते रहे। वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। चलिए आज के हम लोग पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं। आज का देखिए हमारा पहला प्रश्न है, 550 ग्राम ग्लूकोज में कितने मोलों की संख्या होती है, ये आपसे पूछा जा रहा है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहले आप लोग प्रयास कीजिए और वीडियो के लास्ट में पूरी ईमानदारी के साथ बताइएगा इन सभी प्रश्नों में से आप लोग कितने पे सही कर पा रहे हैं। देखिए ग्लूकोज में, ग्लूकोज में उपस्थित मोलों की संख्या को ज्ञात करने के लिए आपको ग्लूकोज का फार्मूला मालूम होना चाहिए। ग्लूकोज का फार्मूला होता है सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ये हमारे ग्लूकोज का फार्मूला होता है। एक मोल ग्लूकोज में कितने ग्राम होते हैं इसको निकालने पर ही मालूम चलेगा कि 550 ग्राम ग्लूकोज में कितने मोल आपके उपस्थित होंगे। चलिए निकालते हैं एक मोल ग्लूकोज में कितने ग्राम होते हैं। सी देखिए हमारा छह होता है, उसका परमाणु द्रव्यमान होता है बारह, तो बारह छंग बहत्तर, बहत्तर आ जाएंगे कार्बन के ग्राम, हाइड्रोजन के बारह आ जाएंगे और ओ हमारा होता है सोलह, सोलह चक्का छियानवे, इन सबको जोड़ लीजिए एक सौ अस्सी आपको प्राप्त हो जाएगा। एक मोल में एक सौ अस्सी ग्राम ग्लूकोज होते हैं तो पाँच सौ चालीस ग्राम में कितने मोल होंगे, तीन मोल होंगे। तीन मोल में पाँच सौ चालीस ग्राम ग्लूकोज आपका तैयार होगा। तो चौथा ऑप्शन इसका सबसे सही उत्तर होगा। आज का देखिए हमारा दूसरा प्रश्न है, वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। सी वक्रता केंद्र वाले किसी अवतल दर्पण के फोकस बिंदु एफ पर रखे किसी बिंब के प्रतिबिंब के संदर्भ में कौन सा कथन लागू होगा, मतलब कौन सा कथन सही होगा। ये हमने आपको पांचवें वीडियो के लास्ट में पूछा था और ये दूसरे क्वेश्चन हमने ले लिया है। तो ये चार ऑप्शन आपको मिलेंगे, तो इसको तो हमने आपको दिखाया था। चलिए बताना आपको स्टार्ट कर देते हैं। देखिए क्या कह रहा है, सबसे पहले इसको समझ लीजिए। अवतल दर्पण के फोकस बिंदु एफ पर रखे किसी बिंब के प्रतिबिंब के लिए आपसे पूछ रहा है, तो ये आपका अवतल दर्पण हो गया। अब क्या कह रहा है, फोकस बिंदु एफ हो गया, ये सी हो गया। फोकस बिंदु पे रखना है मतलब एफ पे रखना है। जब हम फोकस में किसी आपके बिंब को रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब अनंत पर बनता है, और जब किसी बिंदु को हम लोग किसी पिंड को अनंत पर रखते हैं तो वह फोकस में ब-, बनता है। ये हमने आपको रटाया हुआ था। तो ये तो हो गया कि अनंत, अनंत पर बनेगा, लेकिन कैसा बनेगा। अब देखिए दर्पण के उसी साइड में बन रहा है इसलिए वास्तविक बनेगा। अगर दर्पण के पीछे बनता तो आभासी बनता, इसलिए वास्तविक बनेगा। उल्टा बनेगा, देखिए ऊपर की ओर सीधा होता है, नीचे की ओर उल्टा बनेगा, उल्टा बनेगा, वस्तु से बड़ा बनेगा, क्योंकि अनंत पर बन रहा है, वस्तु से बड़ा बनेगा, इसलिए पहला उत्तर जो होगा वो सबसे सही उत्तर होगा। ये चारों विकल्प मैंने आपको उस दिन दिखाए हुए थे, तो पहला विकल्प इसका सबसे सही उत्तर था। आज का देखिए हमारा तीसरा प्रश्न है, लंगर डालकर रोकी हुई एक नाव लहरों से घिरी हुई है जिसका तरंग दैर्ध्य 125 मीटर है। चलती तरंगों का चढ़ाव जो है उसकी गति 25 मीटर पर सेकंड है, तो नाव के हिलने की आवृत्ति क्या है? देखिए सवाल कठिन नहीं होता है, सवाल की लैंग्वेज कठिन होती है। अगर आप सवाल से डर जाएंगे तो सवाल में जो फार्मूला लग रहा है आप उसको पढ़े भी होंगे तब भी आपको याद नहीं आएगा। देखिए यहाँ पर कुछ नहीं आपसे मांगा गया है, आपको यहाँ पर तरंग दैर्ध्य दी गई है, लेमडा दिया गया है, यहाँ पर आपको v दिया गया है और n पूछा गया है, तो कौन सा फार्मूला लगा दीजिए, v बराबर एन लेमडा लगा दीजिए। निकालना क्या हमें, आवृत्ति निकालनी है, तो v अपान लेमडा कर दीजिए। V कितना है आपका, 25 है आपका, क्योंकि ये चाल हो जाएगी, और तरंग दैर्ध्य 125 दी गई है, तो 25 बटे 125, 25 से काट देंगे, 25 एक अन्नम 25, 25 पंचे 125, एक बटे पाँच, मतलब कि पॉइंट टू इसका सही उत्तर होगा। कहाँ पर पॉइंट टू लिखा गया है, पहले ऑप्शन में लिखा गया है। आवृत्ति आपकी हर्ट्ज में होती है तो हर्ट्ज में उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए चौथा प्रश्न है, जब किसी बंदूक से गोली चलाई जाती है तो इसकी संभावित स्थितिज ऊर्जा किस ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है? रासायनिक ऊर्जा, ऊष्मीय ऊर्जा, गतिज ऊर्जा या फिर यांत्रिक ऊर्जा। बताइए बंदूक से गोली चलती है जब तो किस गति में जाती है वो? वो गतिज ऊर्जा में जाती है। पहले स्थिति ऊर्जा में होती है, जब उसको गति दी जाती है तो काफी तेजी से गतिज ऊर्जा में जाती है, तो स्थिति ऊर्जा गतिज ऊर्जा में चेंज हो जाती है। ये हमने आपको कई बार बताया है। देखिए पांचवा प्रश्न है, मुक्त रूप से गति कर, करने में सक्षम 10 केजी द्रव्यमान की एक वस्तु पर जब 10 न्यूटन का बल लगाया जाए तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन लागू होगा? ठीक है, आप लोग प्रयास कीजिए, क्योंकि मैंने आपको काफी ढेर सारे इस प्रकार के प्रश्न कराए हुए हैं। ऐसा नहीं है कि नया क्वेश्चन है, यह लैंग्वेज भी इसकी बहुत ही सिंपल रखी गई है। देखिए कह क्या रहा है, 10 केजी द्रव्यमान है मतलब आपको एम दे दिया गया है, 10 न्यूटन है मतलब कि न्यूटन में फोर्स होगा या तो वेट होगा, तो फोर्स आपको 10 न्यूटन का मिल रहा है, तो कौन सा कथन लागू होगा? एफ बराबर क्या होता है, एफ बराबर एम ए होता है। यहाँ पर देखिए त्वरण की चर्चा कर रहा है, हर ऑप्शन में आपको नीचे की ओर जाएंगे तो त्वरण ही आपसे पूछ रहा है, तो त्वरण हमको निकालना पड़ेगा। फोर्स दिया गया आपको 10 न्यूटन का, मास दिया गया आपको 10 का, और ए हमसे पूछ रहा है, तो ए क्या होगा, 10 से 10 डिवाइड हो जाएगा, एक आ जाएगा, एक हमारा एक्सेलरेशन आ जाएगा, वो भी किसमें आएगा, मीटर पर सेकंड स्क्वायर में आएगा। वो कहां पर लिखा गया है, दूसरे ऑप्शन में लिखा गया है। निकाय एक मीटर पर सेकंड की त्वरण से गति करेगा, क्योंकि 10 केजी से 10 न्यूटन आपका डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पर त्वरण 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आपका आ जाएगा। ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग सवालों को, सिंपल सवाल है, सवाल की लैंग्वेज को समझिए, दिया क्या गया है, पूछा क्या जा रहा है, कौन सा फार्मूला लगेगा, बस इससे कठिन कुछ नहीं होता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किसी समांतर परिपथ में यदि किसी खराबी के कारण एक विद्युतीय उपकरण कार्य करना बंद कर दे तो अन्य सभी विद्युतीय उपकरण का क्या हाल होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, परिपथ कैसा है, समांतर परिपथ है, पैरेलल सर्किट है, तो देखिए कार्य नहीं करेंगे, अन्य उपकरण कार्य नहीं करेंगे, दुगनी क्षमता के साथ कार्य करते रहेंगे, अपनी आधी क्षमता से कार्य करते रहेंगे, या फिर सामान्य रूप से कार्य करते रहेंगे। बताइए क्या आपको सही लग रहा है? यदि किसी खराबी के कारण कोई आपका विद्युत उपकरण बंद हो गया है तो दूसरा विद्युत उपकरण कैसे काम करेगा? समांतर परिपथ की आपसे चर्चा कर रहा है। इसका सही उत्तर होगा लास्ट वाला ऑप्शन होगा, सामान्य रूप से कार्य करते रहेंगे। हमने आपको बताया था कि अगर श्रेणी क्रम में जोड़े गए होते हैं तो एक अगर आपका खराब होता तो पूरे घर की लाइट खराब हो जाती है यदि श्रेणी क्रम में जोड़े जाते हैं। लेकिन घरों की जो वायरिंग होती है वो समांतर क्रम में जोड़ी जाती हैं, किसी एक जगह पे फॉल्ट आती है तो पूरे घर की लाइट जल्दी खराब नहीं होती है। तो यही आपसे पूछ रहा था, एक विद्युतीय उपकरण अगर कार्य करना बंद कर देता है तो अन्य विद्युतीय उपकरण जो है वो सामान्य रूप से कार्य करेंगे। पहले देखिए जो शादी की झालरें आपकी आती थी उसमें क्या होता था, वो श्रेणी क्रम में जोड़ी जाती थी। अब श्रेणी क्रम में जोड़ी जाती थी तो एक बल्ब आपका फ्यूज हो जाता था तो सारी जो झड़ियाँ होती थी, जो लड़ियाँ थी वो फ्यूज हो जाते थे। लेकिन अभी आधुनिक आपकी लड़ियाँ आने लगी हैं, उसमें एक बल्ब भी फ्यूज हो जाएगा तब भी वो आपकी झालर जो है वो काम करते रहती है। तो ये सभी आपकी समांतर श्रेणी में जोड़ी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से अर्धसूत्रण के लिए कौन सा कथन सत्य नहीं है? चार ऑप्शन है, देखिएगा। अर्धसूत्रण के लिए आपसे पूछा जा रहा है, अर्धसूत्रण दो चरणों में होता है या फिर जनन ग्रंथि में अर्धसूत्रण युग्मो युग्मक के उत्पादन के लिए होता है। अर्धसूत्रण के दौरान जनन कोशों के जीन परिणामी कोशों में मिश्रित हो जाते हैं या फिर अर्धसूत्री जो आपका विभाजन होता है उसके परिणाम स्वरूप परिणामी कोशों में गुणसूत्रों की संख्या दो गुनी हो जाती है। ये बताइए आपसे अर्धसूत्री विभाजन जो होता है उसमें कौन सा कथन आपको सत्य नहीं लग रहा है? ये नया क्वेश्चन हो सकता है आप लोग के लिए। बायोलॉजी क्वेश्चन काफी कठिन कठिन बनाए जाते हैं और इसका सही उत्तर है जो लास्ट वाला विकल्प आपका लिखा गया है यही गलत लिखा गया है। अर्धसूत्री परिणाम स्वरूप जो होता है परिणामी कोशों की गुणसूत्रों की संख्या दुगनी नहीं हो जाती है, परिणामी कोश आपके मिश्रित हो जाते हैं। ये तीनों ऊपर के सही थे, लास्ट वाला जो आपका था ये गलत उत्तर था। यहाँ पर देख सकते हैं चौथा जो विकल्प है वो आपका सही है, मतलब वहां पर आपसे सत्य नहीं पूछा गया है, तो इस हिसाब से सही है, ठीक है, ये वाला चौथा वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तत्व के समस्थानिक या आइसोटोप की द्रव्यमान संख्या दो सौ अट्ठानवे है, यदि इसके नाभिक में एक सौ अट्ठासी न्यूट्रॉन है तो परमाणु संख्या आपको बतानी है। बताइए एटॉमिक नंबर कैसे आप निकालेंगे। द्रव्यमान संख्या आपको दी गई है, न्यूट्रॉन्स आपको दिए गए हैं, तो क्या करना पड़ेगा। द्रव्यमान संख्या बराबर होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है, तो क्या करेंगे, घटा दीजिए सिंपल सा, दो सौ अट्ठानवे माइनस एक सौ अट्ठासी को घटा दीजिए, जीरो आ जाएगा यहाँ पर, इधर एक प्राप्त हो जाएगा, इधर एक, मतलब कि 110 जो आएगा वो परमाणु संख्या में ज्ञात हो जाएगी, क्योंकि न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन बराबर द्रव्यमान संख्या होती है, इसीलिए आपको घटाना ही पड़ेगा और सही उत्तर है 110। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, 60 ग्राम हीलियम में मोलों की संख्या क्या होगी। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, 10 मोल, 15 मोल, 12 मोल और 25 मोल, ये आपके सामने उत्तर रखे गए हैं। देखिए सबसे पहले मोलों की संख्या या फिर आपसे कितने ग्राम पूछ रहा है, इसके लिए किसी भी चीज का फार्मूला मालूम होना चाहिए। अगर फार्मूला नहीं मालूम है तो फिर उसका यहाँ पर देखिए पहले वाले में आपसे ग्लूकोज पूछा गया था, तो ग्लूकोज का आपने फार्मूला मालूम था। अब देखिए सी का, एच का और ओ का परमाणु क्रमांक और परमाणु द्रव्यमान भी आपको मालूम होना चाहिए। यहाँ पर सिंपल सिंपल ही पूछता है, लेकिन रेलवे कभी टफ पूछने का प्रयास करता है तो वो भी पूछ लेता है। अभी हीलियम है, हीलियम का परमाणु क्रमांक होता है दो और परमाणु द्रव्यमान होता है चार। तो आपको द्रव्यमान से मतलब है, मतलब ग्राम से मतलब है, तो इसको निकाल लेते हैं हम लोग। एक मोल में चार ग्राम हीलियम होते हैं। यहाँ पर देख लीजिए एक मोल हमारा हीलियम है, उसमें चार ग्राम है, तो 60 ग्राम में कितने हीलियम के मोल होंगे, तो 60 बटे चार कर दीजिए तो 15 प्राप्त हो जाएगा। तो कौन सा उत्तर आपको सही लग रहा है, दूसरा उत्तर, ठीक है। अब आप लोग निकालना सीख गए हैं। किसी के भी आपसे मोलों की संख्या पूछ रहा है, कितने ग्राम में कितने मोल होंगे, तो आप लोग सबको निकाल लीजिएगा। आज का देखिए हमारा दसवां प्रश्न है, पांच केजी भार की एक वस्तु को चार मीटर की ऊंचाई तक उठाया जाता है, तो उस वस्तु पर लगने वाले गुरुत्वाकर्षण के बल का मान कितना होगा। ठीक है, लगाइए और उत्तर को निकालिएगा प्लस माइनस दोनों का ध्यान रख करके। 20 जूल एक प्लस में एक माइनस में है, और 200 जूल है आपका एक प्लस में माइनस में है, तो बताइए किसमें उत्तर आएगा आपका। ठीक है, हमने आपको बताया था अगर जी आपका ऊपर की ओर लग रहा है तो माइनस में आपको उत्तर देना है, अगर नीचे की ओर वस्तु आ रही है तो प्लस में उत्तर आएगा। चलिए निकालते हैं आपके साथ में, क्या निकालना है आपको। देखिए रेलवे की हिंदी गलत होती है, इंग्लिश को ध्यान से पढ़िएगा। अब ये पूछ क्या रहा है, देखिए हिंदी में क्या पूछ रहा है, गुरुत्वाकर्षण बल के मान का पूछ रहा है। अब किसी बल का मान तो न्यूटन में आता है, जूल में तो आता नहीं है, तो गलत लिखा गया। हिंदी इसकी गलत होती ज्यादातर, यहाँ पर देखिए ज्यादातर नहीं, कभी कभी गलत होती है। देखिए यहाँ पर क्या है, इंग्लिश में देखिए, the work done by the force Of gravity acting on the object. यहाँ पर देखिए वर्क की बात की गई है, लेकिन हिंदी में देखेंगे तो वर्क की कहीं भी बात नहीं की गई है, तो हिंदी में गलती करता है। अगर हिंदी में थोड़ा आपको गलती लग रही है तो आप लोग नीचे आकर के इंग्लिश को भी पढ़ लिया करिए। तो आपको कार्य निकालना, ठीक है, यहाँ पर बल की चर्चा कर रहा था ये, तो हम लोग कार्य को निकालते हैं, एम जी एस से निकाल लेते हैं। एम कितना दिया गया है, पाँच के जी दिया गया है, जी आपको 10 दिया गया है, जी को माइनस में रखिएगा क्योंकि वस्तु को पाँच मीटर के, चार मीटर ऊपर की ओर उठा रहा है, ऊपर की ओर माइनस में जी को रखते हैं और चार से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो पाँचों को बीस, बीस ये एक जीरो ये, तो जूल में उत्तर आएगा लेकिन माइनस में आएगा, तो 200 जूल जो आएगा वो माइनस में उत्तर आएगा, जो कि चौथे विकल्प में आपको लिखा हुआ मिल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न है, स्रोत प्रतिरोध आर प्रतिरोधक में एक करंट I बनाए रखता है, यदि प्रतिरोधक में विभवांतर वी है तो समय टी में वे की गई विद्युत ऊर्जा कितनी होगी या किससे दर्शाई जाती है, बताइए। आर आपको दिया गया है, आई दिया गया है, प्रतिरोध है आपका, विभवांतर वी है, तो टी समय में वे की गई विद्युत ऊर्जा जो दर्शाई जाती है वी आई टी से दर्शाई जाती है। हमने आपको बताया था जब आपको व्यवसायिक कार्यात्मक यूनिट निकालने के लिए एक किलोवाट घंटा निकालने के लिए वी आई टी बराबर वी आई टी अपान एक हजार कर रहे थे, तो वही आपका वी आई टी से दर्शाई जाती है, जो कि चौथे ऑप्शन में लिखा गया है। देखिए बारह नंबर प्रश्न है, एक प्रतिध्वनि तीन सेकंड में वापस आ जाती है, ठीक है, प्रतिध्वनि दी गई है, तीन सेकंड में वापस आ जा रही है। यदि ध्वनि की गति 342 मीटर पर सेकंड है तो स्रोत से परावर्तक सतह के बीच की दूरी आपको निकालनी है, ठीक है, बताइएगा आप लोग निकाल कर बताइएगा। चार ऑप्शन आपके पास में है, उनको भी देख लीजिए और उत्तर अगर आ रहा हो तो यहाँ पर देख लीजिएगा, ठीक है। अब हम आपको बताना स्टार्ट करते हैं। देखिए प्रतिध्वनि है, जब कोई वस्तु टकरा करके वापस आती है तो उसको प्रतिध्वनि कहते हैं। अब क्या कह रहा है, प्रतिध्वनि तीन सेकंड में वापस आ रही। मान लीजिए आप यहाँ पर खड़े हैं और ये कहाँ पर आपका चट्टान है, आपने कुछ बोला और वापस लौट करके वो तीन सेकंड में आ रही, मतलब जाने में डेढ़ सेकंड लगेंगे और आने में भी डेढ़ सेकंड लगे होंगे, तभी तो तीन सेकंड में वापस आ गई है। और ध्वनि की गति 342 मीटर पर सेकंड है, मतलब कि 342 मीटर की दूरी तय किया है डेढ़ सेकंड में, डेढ़ सेकंड में 342 मीटर की दूरी तय किया गया है। तो बताइए परिवर्तक सतह के बीच की दूरी कितनी होगी। देखिए एक सेकंड में 342 मीटर, देखिए यहाँ पर लिखा गया है ना, एक सेकंड में 342 मीटर पर सेकंड, तो एक 1.5 सेकंड में कितना होगा? एक सेकंड में 342, तो 1.5 सेकंड में क्या होगा? मल्टीप्लाई कर दीजिए, 342 में 1.5 का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना उत्तर प्राप्त हो जाएगा? 513 मीटर प्राप्त हो जाएगा, जो कि चौथे विकल्प में लिखा गया। ठीक है, यहां पर देखिए क्या कहा गया, डेढ़ सेकंड में वापस आ जा रही है, मतलब कि आ रही है डेढ़ सेकंड में और जा रही है डेढ़ सेकंड में, तब तीन सेकंड में पूरा होगा, और एक सेकंड में 342 पर मीटर सेकंड जा रही थी। तो समझ चुके हैं आप लोग, चाल बराबर दूरी बटे समय से आसानी से निकाल लीजिएगा इसको। देखिए तेरह नंबर प्रश्न है, यदि V अपान आई का मान एक नियतांक है तो इसे क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन है, विद्युत धारा, विभवांतर, कूलाम या प्रतिरोध। बताइए अगर V अपान आई का मान एक स्थिरांक है तो इसे क्या कहा जाएगा? इसे हम लोग प्रतिरोध कहते हैं, रेजिस्टेंस कहते हैं। डी ऑप्शन सही है, V बराबर I R आप लोग पढ़ते हैं, तो V अपान आई क्या होता है? आर होता है, प्रतिरोध होता है, एक आपका नियतांक होता है। आज का देखिए चौदह नंबर प्रश्न है, मैग्नीशियम रबड़ रिबन को जलाते समय जलाने पर सफेद रंग आपका सफेद राख उत्पन्न होती है, जिसे क्या बनाने के लिए पानी में घोला जाता है? बताइए, मैग्नीशियम रिबन को जलाते हैं, एक क्वेश्चन आया था, मैग्नीशियम रिबन को जलाने पर कैसी ज्वाला उत्पन्न होती है, कैसी राख उत्पन्न होती है? तो यहीं से पहला तो उत्तर यहीं से मिल गया, सफेद रंग की राख उत्पन्न होती है। ये क्वेश्चन आपके ग्रुप डी में पूछा गया था। इसके बाद जिसे क्या बनाने के लिए पानी में घोला जाता है, अब देखिए मैग्नीशियम है तो मैग्नीशियम को पानी में घोलेंगे तो क्या बनेगा आपका? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, जो कि पहले ऑप्शन में आपका लिखा गया है। तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का फार्मूला क्या होता है? एम जी ओ एच का होल ट्वाइस जो होता है ये बनेगा। ठीक है, पहला ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन है, कौन सा गुण क्षार का नहीं है? ठीक है, क्षार का मतलब बेस की प्रॉपर्टी कौन सा नहीं है? ये चार ऑप्शन मैं आपको दिखा रहा हूं, बताइए क्या आपको इसमें से गलत लग रहा है? काफी चीजें गलत ही पूछने का प्रयास करता है। देखिए अब देखिए वे अम्लों के साथ प्रक्रिया करते हैं और न्यूट्रल हो जाते हैं, बिल्कुल सही है। अम्ल और क्षार क्रिया करेंगे तो साल्ट और वाटर बनेगा, जो कि एक उदासीन अपक्रिया है। उनका स्वाद कड़वा होता है, बिल्कुल सही है, क्षार का स्वाद आपका कड़वा होता है और अम्ल का स्वाद खट्टा होता है। वे लाल लिटमस पेपर को नीले में परिवर्तित करते थे, बिल्कुल सही है। बेस ब्लू करता है, हमने आपको रटाया था बेस ब्लू करता है तो बेस ब्लू कर रहा है। वे नीले लिटमस पेपर को लाल में परिवर्तित, एक ही चीज तो करेंगे, चाहे लाल को नीला कर लें चाहे नीले को लाल कर लें, तो वो लाल को नीला करते हैं तो नीले को लाल नहीं करेंगे, इसलिए चौथा विकल्प जो होगा वो इसका गलत उत्तर होगा। ठीक है, चौथा विकल्प।
आज का देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन है, एक तत्व किस अवस्था में आने पर स्थिरता को प्राप्त कर लेता है? बताइए। डुप्लेट या ऑक्टेट, एक केवल एक डुप्लेट, केवल एक ऑक्टेट या फिर हेप्टेट। ये चार ऑप्शन है, इनको समझिए कैसा क्या कहना चाह रहा है ये। तो बताइए, एक तत्व किस अवस्था पर आने के बाद स्थिरता को प्राप्त कर लेता है? देखिए, जब तक किसी भी तत्व का जो बाहरी कोश है अपूर्ण रहेगा, जितने इलेक्ट्रॉन अष्टक के नियम के पालन के लिए आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए, अगर वो उसको नहीं मिल रहा है तो वो क्रिया करने के लिए सोचता रहता है और स्थिरता को प्राप्त नहीं कर पाता है। अगर उसका अष्टक जो है वो भर जाएगा तो वो स्थिरता को प्राप्त कर लेगा। तो ऑक्टेट बहुत जरूरी है। और डुप्लेट, डुप्लेट मतलब है अगर दो से क्रिया कर लेगा, ओ हमारा ऑक्सीजन है, अगर ओ से ही क्रिया कर लेता है तो ओ टू बन जाएगा, तब भी वो स्थिरता को प्राप्त कर लेता है। तो एक डुप्लेट या ऑक्टेट अगर हम लोग कंप्लीट करा देते हैं उसका, तो वो स्थिरता को प्राप्त कर लेगा, मतलब अब रिएक्शन किसी और चीज से करने में सक्षम नहीं रहेगा या फिर बहुत ही मुश्किल से रिएक्शन करेगा। तो पहला ही हमारा विकल्प सबसे सही उत्तर होगा। देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है, ऑक्सीजन में कार्बन को जलाने पर कार्बन डाई गैस उत्पन्न होते समय कौन सी अपक्रिया घटित होती है? ठीक है, योगात्मक अपक्रिया, अपघटन अपक्रिया, दहन अपक्रिया, प्रतिस्थापन अपक्रिया। ऑक्सीजन में कार्बन को जलाएंगे, अगर आप कार्बन को जलाइए, ऑक्सीजन से तो जलेगा ही, O2 को अगर जलाएंगे तो क्या बनेगा? कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी। और कैसे निकलेगी? जलाने पर ही निकलेगी, तो ये दहन अपक्रिया होगी। कार्बन जलेगा ऑक्सीजन की उपस्थिति में तो कार्बन डाई गैस उत्पन्न होगी और दहन प्रक्रिया होगी। तो कौन सा ऑप्शन सही है? तीसरा उत्तर इसका सबसे सही उत्तर होगा। देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जंतुओं का सबसे बड़ा समूह है? आर्थ्रोपोडा, नेमेटोडा, मोलस्का, पोरीफेरा। बताइए सबसे बड़ा जंतुओं का कौन सा समूह? मैंने आपको रटाया हुआ है, जिसमें भी कीट पतंगे आपके आते हैं वही आपका आर्थ्रोपोडा का समूह होता है। तो सबसे ज्यादा संख्या आर्थ्रोपोडा की है जंतुओं के समूहों में। देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, किसने यह खोजा कि हर आठवें तत्व के गुण पहले के समान है? डोबेराइनर ने, मेंडलीफ ने, न्यूलैंड ने और मोजले ने। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। बताइए किसने खोजा था कि हर आठवें तत्व के गुण पहले के समान होंगे? हमने आपको बताया था न्यूलैंड का अष्टक नियम आया था, वहां पर इन्होंने बताया था जैसे संगीत के स्वर रिपीट होकर के फिर से हो जाते हैं, जैसे सारे गामा पादानी सा फिर से आ जाता है, उसी प्रकार से न्यूलैंड ने अपना अष्टक का नियम दिया था। वहां पर बताया था कि लौट करके प्रॉपर्टी जो होती है वो सेम आ जाते हैं आठ तत्वों के गुण। ठीक है, तो कौन बताया था? न्यूलैंड बताया था। हमने न्यूलैंड के आपको आवर्त तालिका भी पिछले वीडियो में आपको दिखा चुके हैं, कितने तत्व थे, लास्ट तत्व कौन सा था, छप्पन तत्व थे, छप्पनवा कौन सा था, थोरियम था, ये सब बता चुके हैं। आगे एक क्वेश्चन भी आएगा, उसको भी आप लोग सही करने का प्रयास कीजिएगा।
आज का देखिए 20 नंबर क्वेश्चन है, फसल के पौधों के वे समूह जो वनस्पति पद्धति से उपजते हैं वो कौन कौन से हैं? जैसे मूंगफली, सहजन, काजू, प्याज, धनिया, नींबू, गन्ना, आलू, केला, आलू, पपीता, केला। तो आपसे पूछा क्या जा रहा है, वनस्पति पद्धति से जो उपजते हैं वे कौन कौन से हैं? ये चार ऑप्शन है, जिन्होंने बायोलॉजी थोड़ा अच्छे से पढ़ी होगी वो इसको समझ रहे होंगे, लेकिन मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं। इसका सही उत्तर क्या आपका? गन्ना, आलू और केला। देखिए जो आपका वनस्पति पद्धति है ये अलैंगिक प्रजनन के अंतर्गत आती है। इसमें क्या होता है, एक नया पौधा या नए फसल हम लोग तैयार करने के लिए मूल रूप से जो आपका पौधा होता है या फसल होती है उसके टुकड़ों से जो संरचना बनती है उसको डालने से ये तैयार होता है। अब गन्ना है, जैसे कि गन्ना को काट करके फिर से लगा देंगे तो वनस्पति पद्धति से अलैंगिक प्रजनन से यह फिर से उत्पन्न हो जाएगा। आलू है, छोटे छोटे आलू आपके बच गए हैं तो बीज का काम करेंगे और फिर से वनस्पति पद्धति के द्वारा हम इसको उगा सकते हैं। वैसे आपका केला है, तो ये सभी आपके अलैंगिक प्रजनन के उदाहरण से ये आपके प्रजनन करते हैं। ठीक है, तो वनस्पति पद्धति से ये तीनों आपके सही होंगे। 21 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जानवरों में पाया जाने वाला हार्मोन्स नहीं है? चार ऑप्शन है, इंसुलिन, एड्रेनालाइन या फिर थायरॉक्सिन या फिर ऑक्सिन। बताइए जानवरों में पाया जाने वाला कौन सा हार्मोन नहीं है? जो जानवरों में नहीं पाया जाएगा तो कहां पर पाया जाएगा? पेड़ पौधों में पाया जाता है। कौन सा? ऑक्सिन जो होता है वो पादपों पर पाया जाने वाला हार्मोन है। ये क्या करता है? पादपों में या वृक्षों की वृद्धि के लिए आवश्यक होता है ऑक्सीजन। ठीक है, याद रखिएगा, ये जानवरों का नहीं है। देखिए 22 नंबर क्वेश्चन है, लगातार या एकाधिक क्या किसके कारण प्रतिध्वनियों को एक से अधिक बार सुना जा सकता है? विवर्तन, विरलन, परावर्तन या फिर आपका अपवर्तन। बताइए लगातार अगर आप प्रतिध्वनियों को सुनना चाहते हैं तो वो किस क्रिया द्वारा होगी? तो वो रिफ्लेक्शन के द्वारा होगी, परावर्तन के द्वारा होगी, जो कि तीसरे ऑप्शन में लिखा गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का देखिए 23 नंबर क्वेश्चन है, काफी नए क्वेश्चन में आपको मिल रहे होंगे। आद्य वायुमंडल कम हो रहा है क्योंकि, ये चार ऑप्शन आपके पास में है, बताइए इसको समझिए क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन, क्योंकि काफी नया क्वेश्चन है आप लोग के लिए। देखिए जो आद्य वायुमंडल है, मतलब कि जब हमारी पृथ्वी जो है पहले एक आग का गोला थी, फिर ठंडा हुई, तो उस समय ऑक्सीजन नहीं थी, यहाँ पर ऑक्सीजन नहीं थी। कौन कौन सी गैसेस थी? जैसे आपका हाइड्रोजन थी, कार्बन डाइऑक्साइड गैस थी, ये सभी गैसेस थी। तो उस समय आद्य वायुमंडल कम हो रहा है, जो पुरानी जो गैसेस थी वो धीरे धीरे कम हुई और ऑक्सीजन आपकी उत्पन्न हुई। तो हाइड्रोजन परमाणु सक्रिय थे और अधिक संख्या में थे आद्य वायुमंडल में। तो अभी धीरे धीरे वो वायुमंडल कम हो रहा है, ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ रही है और अब ऑक्सीजन आपकी प्रदूषित भी हो रही है। तो आद्य वायुमंडल कम हो रहा था क्योंकि हाइड्रोजन परमाणु सक्रिय थे और उनकी संख्या अधिक थी।
देखिए 24 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वनस्पति तेल के हाइड्रोजनीकरण में उत्प्रेरक के रूप में उपयोग किया जाता है? बताइए। देखिए उत्प्रेरक क्या होता है? उत्प्रेरक वह होता है जो किसी रासायनिक अपक्रिया की दर को या तो घटा सकता है या तो बढ़ा सकता है, लेकिन अपक्रिया में भाग नहीं लेता है। अब जैसे वनस्पति आपका तेल हो गया, उसमें हाइड्रोजन के साथ हम लोग क्रिया कराते हैं तो निकिल उत्प्रेरक हम लोग उपस्थित कर लेते हैं तो क्रिया आसानी से हो जाती है और क्या बनता है? वनस्पति घी बनता है। वनस्पति तेल के हाइड्रोजनीकरण से वनस्पति घी बनता है। तो कौन सा हम लोग उत्प्रेरक का प्रयोग करते हैं? निकिल उत्प्रेरक होता है। कुछ उत्प्रेरक हैं आपके, जैसे निकिल हो गया, तो इनको आप लोग याद कर लीजिएगा, बार बार रिपीट ये क्वेश्चन होता है। देखिए 25 नंबर क्वेश्चन है, एक वस्तु पर बल लगने के बावजूद भी किया गया कार्य शून्य होगा यदि उसका विस्थापन कितना हो, धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य या उदासीन। बताइए कार्य कब जीरो होगा? ये कह रहा बल भी लगा रहे हैं लेकिन कार्य जीरो है, तो बल अगर लग रहा है कार्य जीरो है, इसका मतलब है कि चीज जो आपकी है, पिंड जो आपका है वो हिल नहीं रहा होगा, उसमें विस्थापन नहीं हो रहा होगा, तो विस्थापन शून्य हो रहा होगा तो कार्य भी शून्य होगा, क्योंकि डिफिनीशन ही आपकी होती वर्क की एफ इंटू एस होती है। तो एस हमारा क्या है? विस्थापन है। विस्थापन अगर जीरो है तो कार्य भी जीरो हो जाएगा। और कभी-कभी ऐसा होता है विस्थापन भी हो रहा है, बल भी लग रहा है, लेकिन कॉस थीटा वहां पर वेरी कर जाता है, तो वो भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैंने आपको बहुत ढेर सारे इस प्रकार के प्रश्न कराए हुए हैं। देखिए 26 नंबर क्वेश्चन है, मान लें एक ग्रह है जिसका द्रव्यमान और त्रिज्या दोनों पृथ्वी के द्रव्यमान और त्रिज्या से दुगने हैं, ठीक है। मान लीजिए को, कोई ग्रह है जिसका द्रव्यमान और त्रिज्या दोनों पृथ्वी के द्रव्यमान और त्रिज्या से दुगने हैं, उस ग्रह की सतह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण पृथ्वी से एन गुना है, तो एन का मान बताइए, ठीक है। अभी आपको बताना है यदि जो दूसरा ग्रह है उसका द्रव्यमान और त्रिज्या अगर दुगना कर दे रहे हैं और पृथ्वी का एन है तो उसका क्या होगा, एन का मान आपको निकालना है, ठीक है। चलिए निकालते हैं आपके साथ में, फार्मूला का यूज कर लीजिए। एफ बराबर क्या होता है, G M one M two upon R square होता है, ठीक है, ये फार्मूला होता है। अब क्या कह रहा है, ये तो पृथ्वी के लिए हो गया, ये कह रहा है कि उसका जो द्रव्यमान और त्रिज्या है पृथ्वी के द्रव्यमान और त्रिज्या से दुगने, मतलब एम वन एम टू जो होंगे वो दुगने होंगे, तो मतलब दो हो जाएगा, ये ये दोनों का दो हो जाएगा, और आर भी दुगना होगा, अगर आर को दुगना करेंगे तो चार गुना हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर हो जाएगा, तो काट डिवाइड कर दीजिए वन बाई टू, तो फोर्स देख रहे हैं ना एक बटे दो से कम हो गया, तो क्या होगा, एन जो गिनो एन गुना है, ये कह रहा है गुरुत्वाकर्षण अगर एन गुना है तो एन का मान कितना होगा, एन का मान एक बटे दो हो जाएगा, ठीक है, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि त्रिज्या अगर हम दुगना कर देंगे और फिर डिवाइड करना पड़ेगा तो वन बाई टू उसका फोर्स लगेगा, तीसरा ऑप्शन सही उत्तर होगा।
देखिए 27 नंबर क्वेश्चन है, तार की लंबाई दुगनी करने पर अमीटर की रीडिंग किस प्रकार से प्रभावित होगी? बताइए, तार की लंबाई अगर आप दुगना कर रहे हैं तो अमीटर की रीडिंग किस प्रकार से परिवर्तित होगी? ये चार ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए मिल रहा है। देखिए तार की लंबाई दुगनी होगी। अब तार अगर जो आर होता है, आर बराबर होता है रो एल बाई ए होता है, आपने फार्मूला पढ़ा होगा, तो आर प्रोपोर्शनल टू एल होता है। अगर लंबाई बढ़ेगी तो प्रतिरोध भी उसी अनुपात से बढ़ेगा, अगर तो लंबाई दुगनी हुई तो प्रतिरोध भी आपका टू आर हो जाएगा। अब वी बराबर I R होता है। आ, देखिए अमीटर एमीटर क्या है, अमीटर की रीडिंग किसको दर्शाती है? जो धारा को एमीटर से हम लोग नापते हैं तो धारा आपसे पूछी जा रही है, धारा कैसी हो जाएगी? आई बराबर होगा वी अपान आर, और आर हमने आपको बताया लंबाई अगर दुगनी, दुगनी हो रही है तो आर भी दुगना होगा। आर अगर दुगना हो रहा है मतलब नीचे टू आर हो जाएगा, तो आई क्या हो जाएगा? आई तो आधा हो गया ना, आध, आधा हो जाएगा ना, वन बाई टू से आर आपका घटा है तो आई वन बाई टू आधी रह जाएगी। कहाँ पर लिखा गया है? पहले ऑप्शन में। अमीटर की जो रीडिंग है वो आपकी वन बाई टू से आधी रह जाएगी। देखिए 28 नंबर क्वेश्चन है, वृषण वृषण उदर उदर गुहा के बाहर स्थित होते हैं। ये चार ऑप्शन आपको लिखे गए, मूत्राशय, अंडकोश की थैली, अंडाशय या योनि। ये आपसे पूछा जा रहा है वृषण जो आपके टेस्टिस हैं वो उदर के बाहर, उदर गुहा के बाहर स्थित होते हैं, तो क्या है आपके? अंडकोश की थैली है, जो टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए शरीर के बाहर आपके टेस्टिस जो हैं लगे होते हैं। ठीक है, इसका सही ऑप्शन है दूसरा उत्तर सही है। देखिए आज का 29 नंबर क्वेश्चन है, एक लंगर लगी नाव लहरों से घिरी हुई है, उससे एक तरंग शीर्ष की दूरी 80 मीटर है और लहर की गति 20 मीटर पर सेकंड की है, तो नाव तक उस तरंग शीर्ष को पहुँचने में कितना आवश्यक समय लगेगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। चार second, point five second, point two second या फिर फाइव सेकेंड, बताइए कैसे आप निकालेंगे। देखिए तरंग शीर्ष की दूरी 80 मीटर की है और लहर की गति 20 मीटर पर सेकेंड है, तो चाल बराबर दूरी बटे समय लगा दीजिए। चाल कितनी है इसकी? 20 है और यहाँ पर आपसे 80 दिया गया है, मतलब कि समय पूछा जा रहा है तो 20 चौको 80, तो 4 सेकेंड ही इसका उत्तर होगा जो कि पहले ऑप्शन में दिया गया है। देख रहे हैं क्वेश्चन है लेकिन मैथ के तरीके से सॉल्व हो रहा है, मतलब थोड़ा समझिए कि पूछ क्या रहा है। देखिए तरंग के शीर्ष की दूरी 80 मीटर की है और लहर की गति दे दी है और तरंग के शीर्ष तक पहुँचने में समय पूछा जा रहा है, तो मतलब पूछा क्या जा रहा है आपसे, मैथ का सीधा सा आपसे फार्मूला पूछा जा रहा था ये फिजिक्स की लैंग्वेज में।
आज का देखिए हमारा तीस नंबर क्वेश्चन होगा, आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, निम्नलिखित में से कौन सा घोल बिजली का चालक नहीं है? ठीक है, चार ऑप्शन है, बताइए जिसमें बिजली प्रवाहित नहीं होगी वो कौन सा ऐसा घोल है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड घोल, ग्लूकोज का घोल, सोडियम हाइड्रोक्साइड का घोल, एसिटिक एसिड का घोल। ठीक है, जो भी नए क्वेश्चन आपको मिला करें उनको नोट डाउन कर लिया करिए। तीस प्रश्नों में से कम से कम आपको दस से बारह तो नए क्वेश्चन मिले ही होंगे। जो बहुत पुराने हमारे स्टूडेंट हैं उनको तो काफी ज्यादा क्वेश्चन है रिपीट लग रहे होंगे। ठीक है, इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ग्लूकोज का घोल। अब देखिए ग्लूकोज का घोल विद्युत का चालक क्यों नहीं होता है उसको भी समझ लीजिए। देखिए जब आप किसी का घोल को पानी में डालते हैं, मान लीजिए HCl है हमारा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का घोल है, ये पानी के साथ मिलाते हैं तो ये टूट जाता है H plus ion में Cl minus ion में। अगर टूट जाएगा तो बिजली इसमें प्रवाहित हो जाएगी। बिजली को प्रवाहित होने के लिए आयंस की आवश्यकता होती है, जहां पर आयंस मिलेंगे वहां पर बिजली प्रवाहित हो जाएगी। तो H plus ion और Cl minus ion मिल गए तो बिजली प्रवाहित होगी। सोडियम हाइड्रोक्साइड है तो Na plus ion और OH माइनस आयन इसमें मिल गया, इसमें भी आपकी विद्युत प्रवाहित होगी। एसिटिक एसिड है आपका C H three C O O minus और H plus ion आपका मिल जाएगा तो इसमें विद्युत प्रवाहित होगी। लेकिन ग्लूकोज का जो आपका घोल होता है सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, इस ये आयन में नहीं टूटता है, इसलिए विद्युत का चालक नहीं है, कुचालक की बात करेंगे। ठीक है, दूसरा ऑप्शन इसका सही ऑप्शन होगा। वीडियो आपको कैसा लगा? ये हमारे तीस प्रश्नों की सीरीज थी और जितने भी नए क्वेश्चन हो उनको तैयार करते चलिए, नोट डाउन करते चलिए। और ये देखिए साइंस एक बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है, साइंस की लैंग्वेज को समझिएगा। हिंदी में समझ में आती तो इंग्लिश में समझिएगा, क्योंकि इंग्लिश में थोड़ा इजी होता है, हिंदी कभी-कभी टफ लिख देता या फिर गलत भी लिख देता है हिंदी। ठीक है, किसी एक पेपर की बात नहीं कर रहा हूँ, एसएससी का पेपर है, रेलवे का पेपर है और अदर पेपर भी होते हैं, इंग्लिश को ही अपनी प्राथमिकता देते हैं हमेशा। वहां पर लिखा होता है किसी भी विवाद की स्थिति में इंग्लिश ही मानी जाएगी। ठीक है, तो प्रयास कीजिएगा, ठीक है, सही प्रश्नों को सही करने का। वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछने का प्रयास कर रहे हैं, उस बारे में आप लोग बताने का प्रयास कीजिएगा। आज का देखिए लास्ट क्वेश्चन है, इसमें बताना है आपको किसकी कोई इकाई नहीं है, मतलब कि किसकी कोई भी यूनिट नहीं होती, घनत्व की, दाब की, सापेक्षिक घनत्व की, विस्थापन की। ठीक है, ये प्रश्न थे हमारे, इसको आप लोग बताने का प्रयास कीजिएगा, नहीं आएगा तो वीडियो के लास्ट में आपको बता दिया जाएगा, या फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में यहीं से शुरुआत की जाएगी अगले सातवें पार्ट की। ठीक है, पांचवें और छठवें पार्ट की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर आपको शाम तक मिल जाएगी। साठ प्रश्नों की सीरीज होगी जो आपको दे रहा हूं ये, और इसके पहले वाले पीडीएफ चार जो आपके पार्ट थे वहां तक की पीडीएफ हमने आपको कंप्लीट कर दी थी। पांचवें और छठवें पार्ट की पीडीएफ आपको आज मिल जाएगी। इनको सभी को आप लोग देखते चलिए, जितने प्रश्न आपको आ रहे हो उनको तो बिल्कुल नोट डाउन करते चलिए, और जो नहीं आ रहे हैं उनको देखिए, समझिए, और नहीं आ रहा तो कमेंट बॉक्स में फिर से कहिएगा, मैं आपको फिर से समझाने का प्रयास करूंगा। यहीं से नेक्स्ट पार्ट की स्टार्टिंग करेंगे। आप लोगों का कितना स्कोर हुआ ये थोड़ा प्रश्न पत्र को मैंने मीडियम लेवल में रखा था क्योंकि पिछला वाला थोड़ा ज़्यादा टफ हो गया था, तो इसमें मैंने ऐसे क्वेश्चन रखे जो आपके पिछले पेपरों में पूछे गए थे और प्रयास किया कि मीडियम पेपर बनाया जाए ताकि जो हमारे थोड़े मीडियम स्टूडेंट हैं वो कठिन लग जाता है तो उन्हें ऐसा लगता है कि इतना कठिन तो हम कर ही नहीं पाएंगे, लेकिन सभी मेंटेन करके आते हैं। ठीक है, मैं जो आपको 30 क्वेश्चन निकाल कर लाता हूँ तो 12 या 13 क्वेश्चन मुझको एक पेपर में मिलते हैं, तो यह दो या तीन पेपर से आपके लिए क्वेश्चन निकाल के लाता हूं जिसमें समय लगता है, इसलिए आपको दो या एक, दो या तीन दिन में एक वीडियो देने का प्रयास करता हूं। ठीक है, आपको वीडियो कैसा लग रहा है इस बारे में बताइएगा। जितने हमारे नए मित्र हैं, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करते हुए जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाल रंग के आपको बटन देखेगा उसको दबाकर लाल से काले कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो आप सभी लोगों से फिर से मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और टेलीग्राम चैनल पर आप लोग जा करके onedayexamclasses search कर देंगे, वहां पर भी आपको मिल जाएगा।